नवादा जहरीली शराब कांड में एसपी की अनुशंसा पर मगध डीआईजी ने कार्रवाई करते हुए नगर थाना अध्यक्ष टीएन तिवारी को निलंबित कर दिया। मालूम हो कि बीते दिन PATNA से उच्च स्तरीय टीम को जांच के लिए नवादा भेजा गया था, जिसमें उन्होंने ये संभावना जताई थी कि लोगों की मौत का कारण शराब हो सकता है, जिसके बाद एसपी ने त्वरित कार्रवाई करते हुए नगर थाना अध्यक्ष को निलंबित किया है। ज्ञात हो कि मामले में चौकीदार को पहले सस्पेंड भी कर दिया गया है। मामले में एसपी ने बताया कि दोषियों को किसी भी हाल में बख्शा नहीं जाएगा। उन्होंने कहा कि पुलिस टीम लगातार मामले की छानबीन कर रही है। मालूम हो कि बिहार में शराबबंदी के बावजूद ना तो शराब तस्करी रुक रही है, ना ही शराब का निर्माण। ऐसे में जहरीली शराब से मौत की घटना सरकार के लिए चिंता का विषय है। RANCHI के नामकुम थाना क्षेत्र में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। गुप्त सूचना के आधार पर वाहन चेकिंग के दौरान पुलिस ने 100 किलो डोडा पाउडर के साथ दो तस्करों को गिरफ्तार किया है। ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने बताया कि अफीम की खेती के खिलाफ अभियान चलाए गए, बावजूद कुछ इलाके इस पुलिस की नजरों से बच गए। ऐसे में तस्करों पर लगाम लगाने की तमाम कोशिशें जारी हैं।
इनको सूचना मिली थी सीनियर एसपी साहब महोदय को कि <clears throat> वहाँ से डोडा का तस्करी अब शुरू हो गया है। ये ये मौसम अब गर्म सीजन वाला हो गया है, पतझड़ का मौसम शुरू हो गया है। तो पहले जो अफीम का ओपियम का जो कल्टीवेशन होता था उसमें चीरा लगा के लोग उतना तक उसका लेटेक्स लोग एकत्रित करता था, उसका दूध एकत्रित करता था। लेकिन अब उसके पूरे प्लांट को लोग डस्ट फॉर्म में करके, पाउडर फॉर्म में करके इसकी तस्करी करना लोग शुरू कर दिए। ये पहली खेप थाना प्रभारी के तत्परता के वजह से ये पकड़ी गई है। इसमें दो।
MUZAFFARPUR पुलिस ने लूट की योजना बना रहे पांच अपराधियों को हथियार के साथ धर दबोचा। एसएसपी ने बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने यह कार्रवाई की है। ये सभी अपराधी पहले कई अपराध की घटनाओं में भी शामिल हैं। और MUZAFFARPUR जिले में अपराधियों का कहर जारी है। दरअसल जिले के मोतीपुर थाना क्षेत्र के पास अपराधियों ने लूट का विरोध करने पर एक शख्स को गोली मार दी और पचास हजार रुपए, मोबाइल, पर्स सहित कई अन्य सामान लूटकर फरार हो गए। वहीं घायल की हालत को नाजुक देखते हुए PATNA रेफर किया गया है। घायल शख्स की पहचान मोतिहारी जिले के वरवा गांव निवासी भगवंत दास के रूप में की गई और पेशे से वो शिक्षक हैं। घायल का कहना है कि वे दवा लेकर अपने घर जा रहे थे और इसी कड़ी में तीन बाइक पर सवार सात अपराधियों ने इस घटना को अंजाम दिया।